मस्त मैं चैनल में आपका स्वागत है चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं वे ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें हेलो बच्चो कैसे हो आज बच्चो हम करेंगे आठवी करसा का तीसरा चैप्टर चद्र हुजों को समझना उसकी अक्सरसाइज तीन पॉइंट एक के बारे में हम चर्चा करेंगे आज की वीडियो में अब परस नमबर एक आपके सामने हैं परस नमबर एक में क्या है यह आक प्रत्या दी हुई है और परतिय का वर्गीकर निम्लिकित आधार पर कीजिए हमने इनका वर्गीकरं करना है जब साधारन वक्तर साधारन बंद वक्तर बहुच में तो बचो यह है आपके सामने है परस नमबर एक में और इस नमें के बारे में हम चर्चा करें। साधारन कर क्या होता है एक तो उसके अंदर कोई दूसरी आकरती नहीं हो और एक अजय रेखा से टचना करें हो किशी भी दूसरी रेखा से वो टचना करें दो बातों अझान रगाने हैं जैसे यह है यह लगातार है सारे का सारा कोई दूसरी रेखर टच नहीं करती और नहीं इसके अंदर कोई दूसरी आ करती है इसका मतलब यह क्या है साधारण वक्र को हम साधारण वक्र लेए Second, Second by इसी प्रकार कोई एका टच नहीं करती, दूसरी आकरती इसके अंदर नहीं है, तो हम कह सकते हैं Second आकरती भी क्या है, साधारण वक्र है, Third, इसके अंदर दूसरी आकरती है, तो इसका मतलब ये साधारण वक्र है नहीं है, पॉर्द में देखिए ये देखा है तो इसका मतलब यह भी साधारन वक्त नहीं है यह ये है तो वक्त रेखाईं लेकिन ना तो कहीं पर दूसरी किसी को टच कर रही और ना ही इसके अंदर कोई आकरती है इसलिए लुआाई चैशा consider JJ्मां जरेए पांचवां चुतरी अब्सकर करती है इसका उद्धू सब्सक्राइइ जांए थे में दूसरी एक करती नहीं है इसका मतलब प्रसी ओधू है और है छोड़ी परकार आप 8 मिट्च कर रही है इसका मतर्व ये साधारन वक्कर नहीं है इसलिए वच्छो ध्यान से देखिए किसी को नए तो कोई दूसरी देखा टच करें और नहीं उसके अंदर दूसरी आकरती हो उसे हम कहते हैं साधारन वक्कर साधारन वक्कर में कुण कोई आकरतियां फरस्ट आकरती सैकेंड ते शीयोस्फ और सेवन यह तatique साधारन वक्कर है अगर उद्व में तो पता लग्ठी नहीं में इसारे करते вам양े को कौन सा साधारन बंद वक्र है पहला भी बंद है सेकंड सेकंड भी बंद है फिर फिर यह भी बंद है फिर शिक्स यह भी बंद है और सेवंथ भी बंद है इसका मत्रब यह सारी ही साधारन वक्र तो है यह बंद भी है फास्ट सेकंड फिर शिक्स और सेवंथ यह कलियर हुआ आप करते हैं बहु भूज बहु जो सर्य रेखाओं से घेरी आकरती यानि सर्य रेखाओं होने चाहिए उनसे जो भी आकरती बनी हुई है उसे हम क्या कहेंगे बहु भूज कहेंगे जो यानि रेखाओं के द्वारा बनी हुई हो उसे हम क्या कहेंगे बहु भूज जैसे ये रेखाओं द्वारा बनी हुई है इसका मतलब ने फस्त आकरती क्या है बहु भूज है दूसरी रेखाओं द्वारा बनी हुई है ये भी बहु भूज है तीसरी आकरती वक्कर रेखा बहुवज नहीं है यह बहु बहु बहुज नहीं है इसलिए यह बहु बूजें आ करती है यह थी आपका 3rd C part में बहुज कौन कौन सी हुई 1st 2nd और 4th जो रेखा खंडो द्वारा बढ़ी हुई या करती है उसे बहुज कहींगी उसके बाद आता है Part D उतल बहुज क्या है उतले बहुज उतल बहुज में क्या है बच्छो जो बहुज है क्या है जो बहुज है शिर्व हमने वही देखनी है बहुज के अंदर 1st 2nd 4th यह बहुज है हमाई कि शिर्व फेहां मैं 1st 2nd 4th पर इच्छा करेंगे बहुज उसमें उत्तर कौन सी होती है जिसके शिरस आकरती के यह जो विकण होता है आमने सामने के शिर्ष मिलाई जाते हैं उनसे एक विकण मनता है अगर वो विकण आकरती के अंदर अध्यंत्र में श्थित है तब तो उत्तर बहुज है अगर वो विकण आकरती के बहार है बहिर वाग में है तब वो क्या है अउत्तर बहुज है यह ज्यान देना पर चर्चा करेंगे से कुँंदुंध कि उत्तल बहुगोज की सरचा करते हैं तक new go norm Klok याकर्ती के बारहे तब वह तरस अगर आकर्ती चक्तिकित के अंतर है अंत्र में और अगर वहेёл Goodbye यदिगर फॉर्थिकंट के टर्शाक करते में जर्चिन गरता है यह और दौ bene से पलीया सब्सक्राइब ये यह आकर्ती के बहुंद है लुक्तिन मिलते हैं दो बहीरवाग में हैक इसका मतलब ये उक्तल भुष नहीं है ये मतलब ये है सेकेंड लांचार न्यों चक्छा करना है भूर हमने बन्वंक रखर Ultu तो कहां पर मिलते हैं बहिरबार में मिलता है इसका मतलब यह क्या है padre गें या कह depressed अफ इस नमर दों में कितने विकण है ये बच्चों परशल नमर दो artif के शाबने है इसमें हम्ने बता anthropologist विकंड है जैसे उत्तल चत्रभूज है यह, जो आपके सामने आ करती है, पर्शन नमर एक मैं हमने चर्चा की थी उसके बारे में, कि इसमें कितने विकर्ण है, संबुखे सिर्षों को मिला दीजिए जैसे यह, एक तो यह हो गया, और एक यह सिर्षों को मिला दीजिए, इसका मतलब इस इसमें कितने विकर्ण है, हम लिखेंगे दो, कितने विकर्ण है, दो विकर्ण, इसमें दो विकर्ण, संब सढुच, जिसकी छे की छे भुजाएं पराकर होती है, अब आम इसमें विकर्ण चुंचे, विकर्ण है, एक एक सिर्ष को छोड़ के खिंच दीजिए, सामने, जो विक्ण आराम से खेग सकते हैं आपने क्या ज्यान रखना स्य शल्स को छोड़के आप विक्रण फिजी को छोड़ दिया एक तो यो ग्यार एक विटल कि दूस्रा यहां से हम एक इसको छोड़ेंगे आसनगो और दो यहां से एक इस आसनों छोड़ेंगे सूवार का 3 आसी जोग से एक इस आसनदैंगे 4 मिली यहां से इसको चोर्ड़ेंगे 5 मुझा यहां से इसको चोर्ड़ेंगे किा हुआ यह पर आसन शिर्ष को चोर्ड़ेंगे चीन तो यह हैं हैं अब दो दो को चोड़गे हम देखेंगे यहां से एक और इक सो चोड़गी है यहां पर छाइब साथ 25 यहां से 261 और डू यह लड़ कर्ट अर यहां है यहां से दो चुड़ है यह से 2 होगे हैं अगर तीन चोड़के देखेंगे यहांसे फिर वह भी है सारे के साब इसका मतलब इसमें कितने विकन हुए नोगा समसर्वूज है जिसके सारी भूजाएं शेकी भूजाएं परापर है उसमें कितने हैं 9 त्रुपुज में अगर हम एक आसन को यहां से खेंल से ये विविकर्ण नहीं है कोई नहीं कोई बिकर्ण नहीं इसके अंदर कोई भी विक्रनें नहीं है यह था आपका प्रस्ट नमबर दो प्रस्ट नमबर तेंग आपके सामने हैं उत्तर चेटरूज के कौनों की मापों का योगफर क्या है यदि चतर पूझ उत्तर नहीं हो तो क्या यह कुंड लाकु होगा एक चतर पूझ उत्तार्भूज हो सकती है जिसके मिखटी के अंदर होते यह उत्तार्ज वुज फुन्द है एंग क्या है सब्त्छत्र वुज की मापकून का योग फल क्या है हमें पता है स्रवाइग के चारों कोर्ण का योग है तिनसके साथ दीखती होता है हमेशा तो इसका मतलब क्या हुआ उत्तर चत्रभूज के कौनों का योग क्या लिए उत्तर चत्रभूज के अंत्य यानि अंदर के अंत्य कोनों का योग 307 डिग्री होता है उत्तर चत्रभूज के अंत्य कोनों का योग 307 डिग्री होता है अब इसमें इसी में पूछ लिया यदि चत्रभूज उत्तर ने हो तो क्या यह लगो होता है सेकिंड पार्टी सी में हाँ यदि चत्रभूज उत्तर ने हो तक भी अंत्य कोनों का योग सदेव 360 डिग्री होता है यानि बच्चों इसका में क्या हुआ कोई बी चत्रभूज है अमने की इसकर स्निकाल दिया चाहिए उत्तर है चाहिए उसके चारों कोनों का योग या उसके अंत्य कोनों का योग 307 डिग्री होता है इस परकार से परसन नमबर चाहर के लिए कोनों का योग हमें कैसे निकालते हैं किसी भी बभूज के कोनों का योग बभूज के कोनों का योग ये बड़ा ही important formula है इसी से निश्कर्ष के तोर पर निकाला गया है बभूज के अंत्य कोनों का योग बभूज के अंत्य कोनों का योग क्या होगा एन माइनस टू गुणा एक्सो अस्य एन माइनस टू गुणा एक्सो अस्य एन क्या है बभूज की संख्या इस फार्मुले को बच्छो ध्यान से याद रखना अपने और वो कैसे वह आकरतियों से बढ़ाए गया फार्मुला एन माइनस टू गुणा इस सो असी बस यह जयाना है अगर तिर्भूज है एन की जिए तीन रख दीजिए भूजाओं की सिंख्या चेतर हो जया है एन की जिए चार रख दीजिए पंच हो जया है एन की जिए पांच रख दीजिए यानि एन क्या है भूजाओं की सिंख्या बभूज में भूजाओं की सिंख्या हम लिख देते हैं एन भूजाओं की सिंख्या एंड क्या है भूजाओं की सिंख्या अगर सम्षड हो जाएं तो हो जाएंच है अब परस नंबर च्यार का एपार्ट मिल्कुल आराम से समझ में आएगा विल्कुल आसान क्वेस्टन है अब एंड क्या है इसमें भूजाओं की सिंख्या देदी साथ एंड की वैलूदी ने देदी साथ तो एंड बराबर साथ दे दिया अब एंड भूज के कोणों का योग फर्मुला वही, n-2 गुना 180, यह हम कह सकते हैं, n कितना है, 7-2 गुना 180, या 5-180, या 189-900 डिग्री, यह आजाएगा, यह बच्छों समझ में आगया हुगा, n की जगया, n की वैल रिपूट करती, बस, कुछ निक्या, second part, b, b में n क्या दिया हुआ है, n की वैल्यू, 8, इसमें शिर्फ रे, n की जगया, 8 रतना है, अब हम करेंगे, कोणों का योग, अन्त्य कोणों का योग है, n-2 वही, भर्मुला, 8-2, गुना, 180, या, 6 गुना, 180, या, ठाला जी का, 108, 108, 1080, या, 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 यदि, n की वैल्यू कितनी है, 8, और यदि, n की वैल्यू, 10, 10, C पार्टिशी का, n बराबर 10, तब कोणों का योग, n की जगे 10 रखते हैं, 10, माइनस, दो गुना, 180, या, दस में से दो कितनी है, 8, 180, आप, 180 की और 8 की गुना, 10, ऐसे ही लग जाएगी, 13, 24, 1440 से डिग्री, 1440 गी, और ये, लास्ट पार्ट है, इसका, डी, यदि, n बराबर, n, यानि, भुजाओं की संध्या की तरी दे रखी है, n, भुजाओं की संध्या, n है, तब फर्मूला क्या बन जाएगा, कोणों का योग, n-2 गुना इस्वस्य, ये हो जाएगा, अगर उसकी, क्या दिवी है, n, भुजाओं दे रखी है, ये था आपका परसन नम्बर हैं, 4, परसन नम्बर 5 आपके सामने है, संबहुज क्या है, एक संबहुज का नाम बताएगे, जिसमें, 3 भुजाएँ, 4 भुजाएँ, 6 भुजाएँ हो, बत्तों, संबहुज क्या है, संबहुज से पहले तो, परसन नम्बर 5 में हम करेंगे, संबहुज क्या है, संबहुज जिसकी भुजाएँ, समान हो, उसकी सबहुजाएँ समान हो, उसे क्या बोलते हैं सम वह भूज यहनि हम करेंगे सम पहले बताए कि अ क्या है जो जिस थोसकी सबी इसाएं समान है जिस बहुज़ की सम ही बुज़ाएं समान हो उसे क्या बोलते हैं समें बहुज़ अब इसके ए पार्ट में क्या है तीन बुज़ाएं जिसकी तीन बुज़ाएं समान है इसका विल्ब क्या होगा सम बहुति बुज सम, बाहू, तिर्भूज जिस बाहूज के तीन बुजाएं समान है सम, समान, बाहू, भुजा, तिर्भूज यानि जो तीन बुजाओं से गिरिया करती है यानि जिसके सभी बुजाएं समान है जिस तिर्भूज के उसे हम कहते हैं सम, बाहू, तिर्भूज जिसकी चार बुझाइं समान है उसे हम कह सकते हैं वरग जिसकी चार बुझाइं समान है, थर्ड बात, छे भूजाएं समान हो, जिसकी छे भूजाएं समान है, उसे हम कहेंगे सम सट भूज, जिसकी छे सम समान सट छे भूज भूजाएं, जिसकी छे भूजाएं समान है, उसे बोलते हैं समें सट भूज, ये था आपका परसन नम्बर पांस, परसन नम्बर उसके चारों कोंडों का योग कीतना होता है 360 डिग्री तो यहां पर क्या है कोई वी चत्रभूज है उसके 4 कौनों का योग 306 डिग्री होता है तो हम लिकेंगे इसमें 50 डिग्री कौनों का योग देरेके 50 डिग्री पलस 130 डिग्री पलस 120 डिग्री पलस X बराबर 360 और ब्रेकेट में यह जूँ लिकेंगे चत्रभूज के 4 कौनों का योग 306 डिग्री होता है यहां पर लिख देंगे चत्रभूज के कौनों का योग ताकि पता लग जाए बत्सों कि आपको इसके बारे में जानकारी है इसके लिखना ज़रूब ही है यानि चत्रभूज के 4 कौनों का योग 360 डिग्री होता है तो आप देखे 50, 130 और 120, 250 और 50 कि दो जाए 300 पलस X बराबर 360 या X बराबर 360 माइनस 360 डिग्री है एक्स कमान की तरह आया शाट डिग्री है यह दाफ़ा यहां पर भी 90 का है यह वी क्योंकि रहकी क्योंकि बनाते हैं जो वह 180 डिग्री होते हैं यह सल रेका पर हमेशा 180 डिग्री यह कौन होता है बिल्कुल सेम इसी प्रकार से जैसे इसमें कि हमने क्या करेंगे 90 पलस शाट पलस सत्तर पलस एक्स चारों कोणों का यह कित्रा हो जाट तिमसों साट इसके अंदर क्या है यह 90 डिग्री है साट डिग्री सत्र डिग्री अब यहां परें क्या करेंगे अब इनको जोड़ दीजिए साट और सत्तर एक्सों तीस और नपए 220 पलस एक्स बराबर 306 या एक्स बराबर 306 माइनस 220 बराबर 140 डिग्री इसके ब्रैक्ट में बच्चों आपने ऐसे ही लिखना है चत्र भूज के अंत्य कोणों का योग है 360 डिग्री होता है क्योंकि ताकि पता लग जाए कि आपको इसके बारे में जानका नहीं है सी पार डिपल कुनुशी प्रकार से ये बहुज एक दो तीन चार पांच पंच भूज में गई और ये पंच भूज में हमने बताया था कोणों का योग कैसे एक बहुज के कोणों का योग कैसे निकलते हैं аются अर्मा इन बाइन्स 2 यानि पांस मांनेश दो गुणा एकसवस्विस में पहले इसके कोणों का योग नीगाल लते हैं तीन गुणा एकसो एकसो अस्ची याठारा तियाद चभान पान्सोंच घृ कि इसके कोणों का योग आया कितला है 524 दिडिर आप बिलकुर उसी प्रकार ये सटरी रिए ये सल रैकिए कोन बढ़े है क्या बढ़ियां सभर रैखिय है यहां का है कि यूगम एक ही रेका पर दो यूगम है ये 70 का है तो ये कितना का बचिया 110 दिगरी यानि कितना यहां पर यह कितना बच्क रोगिए 120 दिग्री का बच्क रिख किए 120 दीग्री यहां पर कितना एक सो दस दिग्री और पंच भुच के अ क्यों का योग हमने निकाल दिया कितना है 540 दिगरी बिल्कुल वही तरीका जैसे इसमें क्या है 30 दिगरी पलस 110 दिगरी यह लिए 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 पलस 120 दिगरी पलस X पलस X ज्यानि पांच कोड़ों के एक दो तेन चार पांच पंच बहुबुज है और बराबर कितने के होता है 540 की अब X कमान करना हमने इसको जोड़ दीजिए 122,3,150,260 पलस 2X बराबर 540 या 2X बराबर 540 माइनस 206 जब इसको घटाएंगे 0,14 में 6 गई 8, 4 में सिदो गई 2, 280 यानि 2X बराबर 280 या X बराबर 280 बटा 2 कितना जाएगा 140 दीजिए 140 पर कटा यानि X कमान कितना जाएगा 140 दीजिए इस बहुबुज में एक्स कमान कितना आब इस में निकाते हैं सबसे पहले बच्चों ये देखो कि ये बहुज है कौन सी एक दो तीन चार पांच ये भी पंच बहुज है इसका मतलब पंच बहुज का दोने कौनों का योग निकाल लाई या भी सम्हें बहुजाय समान है जिस वहुज की वह तो यह एक्स है यह इसके सारे जिक्ट क्यों ठीक होंगे या हम कह सकते हैं एक्स पलस एक्स पलस एक्स पलस एक्स बड़ाबर या फंसुटारीश स्था एक दो तीन चार पांच और ब्रैकेट में यह जरूब लिखेंगे क्योंकि सम बहुज के कोनों का योग ये 540 जैसे यानि खेंगे क्योंकि ब्रेक्ट में सम पंच भुज या पंच भुज के कोनों का योग 540 दिख्री होता है पांच एक्स बराबर 540 या एक्स बराबर 540 बटा पांच एक 108 पर या एक्स बराबर कितना आगे 108 डिगरी यह जा एक्स कमाद परस्ट नमर साथ आपके सामने है अंतिम परसं यह आकरती ए एक्स से पलस वाई पलस जेड ग्याद करना है और आकरती सेकंड एक्स पलस वाई पलस जेड पलस डबलू ग्याद करना है बच्चों देखिए पहली आकरती में हमने क्या ग्याद करना एक्स पलस वाई पलस जेड इसका माल ग्याद तो एक्स से पलस से वाई पलस जेड किस इसी भी बहुभुज के, बाईए कॉनका, योग, 360 डिगरी, और यहां पर लिख देंगे, क्योंकी, यह क्योंकी का निशान है, बहुभुज के, बाई ये कौनों का योग 360 डिगरी होता है क्योंकि बहुज के बाई ये कौनों का योग सदैव हमेशा 360 डिगरी होता है ऐसे हम इसमें करेंगे सेक्ने पाल्त में याद करना एक्स पॉलस देमियु यह वाये कौनों का ये मान याद करना है यह पिसको क्या निखेंगे कौन एक्स पालस आप finalement पिन्यडॆ अट डवलू ब्राबर तिनसों शार्द hearts कि यहां यहाँ पर लीकिंगे क्योंकि बहुबुज के भाईये कोनों का योग 360 डिगरी होता है यह थे आपके किसी भी बहुबुज के भाईये कोनों का योग सदेव 360 डिगरी होता है बच्चों आज की वीडियो में इतना ही अगर कोई आपका डाउट रहता है आप कोमेंट्स में लिख सकते हैं और नेक्स्ट वीडियो में फिर हम मिलेंगे अक्सरसाइज 3.2 के पहले स्वाल के साथ तब तक जय ही जय भाई